बहुत बहुत स्वागत है आपका अपने YouTube channel Eklavya study point में। आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे class12th की political science second book है अपनी और चैप्टर है पहला, राष्ट्र निर्माण की चुनौतियाँ, यानी कि Challenges Of Nation Building. तो यहाँ पे आपको क्या करना है, बहुत ध्यान से देखना है, part1 है इसका और आपको सारा बेसिक इंपॉर्टेंट यहाँ पे आपको समझा दूंगा। अगर आपने टेलीग्राम ग्रुप हमारा ज्वाइन नहीं किया है तो आप ज्वाइन कर सकते हैं, class12th ESP new group नाम से हमारा ग्रुप है टेलीग्राम पे, आप वहाँ ज्वाइन कर सकते हैं। 3800 से ज़्यादा स्टूडेंट जुड़ चुके हैं। तो देखिए सबसे पहले शुरू करते हैं अपने टॉपिक को और फिर इसके बाद आपको पूरा, अ, डीपली एक्सप्लेन करते हुए चलूँगा। कोई इंपॉर्टेंट पॉइंट अगर आपको नजर आता है तो आप इसको नोट कर सकते हैं। सबसे पहले एक टॉपिक ले लेते हैं, ट्रिस्ट विद डेस्टिनी, या फिर इसको हम कह सकते हैं भाग्यवधू से चिर प्रतीक्षित भेंट। आखिर इसका मतलब क्या है? तो देखिए आप सभी जानते हैं कि हमारा जो देश है भारत, वो 15 अगस्त 1947 को आज़ाद हुआ था, ठीक है। तो 14-15 अगस्त की अगर मध्य रात्रि की बात करें, उस समय हमारा देश आज़ाद हो गया था, ठीक है। नेहरू ने उस समय क्या किया था, जो संविधान सभा है, संविधान सभा को संबोधित करते हुए नेहरू जी ने एक महत्वपूर्ण प्रसिद्ध भाषण दिया, या फिर एक भाषण दिया जो बहुत ज़्यादा फेमस है। वो किस नाम से फेमस है वो भाषण, उसको ट्रिस्ट विद डेस्टिनी के नाम से भी जाना जाता है। उसको अगर हिंदी में हम कहें तो भाग्यवधू से चिर प्रतीक्षित भेंट के नाम से जाना जाता है। आप कोई भी एक याद कर सकते हैं, या तो इंग्लिश में याद कर लें ट्रिस्ट विद डेस्टिनी, या फिर हिंदी में याद कर लें भाग्यवधू से चिर प्रतीक्षित भेंट, मतलब दोनों का एक ही है, तो आप इसको बिल्कुल दिमाग में डाल लें। तो यहाँ पे एक क्वेश्चन आपके पेपर में अगर शॉर्ट क्वेश्चन में अगर आ जाता है कि भाग्यवधू से चिर प्रतीक्षित भेंट से क्या अभिप्राय है, तो आप ये कह सकते हो कि 14-15 अगस्त की मध्यरात्रि को जब अपना देश आज़ाद हुआ तो उस समय नेहरू जी ने संविधान सभा को संबोधित करते हुए एक भाषण दिया था, ठीक है। वो प्रसिद्ध भाषण कहलाया ट्रिस्ट विद डेस्टिनी या फिर भाग्यवधू से चिर प्रतीक्षित भेंट। आप बड़े आराम से बता सकते हो, सिंपल था बिल्कुल। चलते हैं आगे टॉपिक को देखते हैं। आज़ादी के बाद दो ऐसी बातें थी जिस पे सभी सहमत थे। अब आप ये सोचो कि गुलामी जो थी वो कितनी थी, 200 सालों तक, 200 वर्ष तक अंग्रेज, लगभग लगभग 200 वर्ष तक अंग्रेजों के गुलाम, उससे पहले के वर्षों में देखें तो मुगलों के गुलाम, ठीक है। तो इतने लंबे समय के अंतराल के बाद देश आज़ाद हुआ था। जब देश आज़ाद हुआ तो ऐसे में लोगों की कुछ आकांक्षाएं रही होंगी, कुछ मतलब अपने, अ, आज़ाद देश के प्रति वो कुछ चाहते होंगे, तो वही क्या मतलब ऐसी कौन सी बात थी जिस पे सभी सहमत थे। तो ये क्वेश्चन आपके पेपर में आया हुआ क्वेश्चन है, इसलिए बहुत इंपॉर्टेंट है, याद रखें। तो आज़ादी के बाद दो बातों पे सबकी सहमति थी। सबसे पहले तो लोग ये चाहते थे कि हमारे देश में जो अब सरकार चलेगी या जो शासन चलेगा वो लोकतांत्रिक सरकार के द्वारा चलाया जाएगा, यानी कि लोकतांत्रिक सरकार बनेगी हमारे यहाँ पे और हम उसी के द्वारा अपने यहाँ पे शासन चलवाएंगे, ठीक है। तो लोकतांत्रिक सरकार वाला पहला पॉइंट आपको याद हो जाएगा। दूसरा क्या है कि जो सरकार होगी वो सभी के भले के लिए काम करेगी। सभी के भले के लिए का मतलब आप समझते हो कि समुदाय जो है या देश में जो, अ, विभिन्न, धर्मों को, जातियों को मानने वाले लोग रहते हैं, ठीक है, विभिन्न समुदाय के लोग रहते हैं, तो सभी के लिए काम करेगी, चाहे कोई गरीब हो, चाहे अमीर हो, चाहे किसान हो, चाहे मजदूर हो, चाहे कोई भी हो, सबके भले के लिए सरकार काम करेगी। तो ये दो पॉइंट आपको यहाँ पे याद हो जाएंगे। तीसरा एक क्वेश्चन ये भी आपके बन सकता है कि 1947 का साल जो था कैसा था, तो आप ये समझ सकते हो उन्नीस सौ सैंतालीस का साल हमारे लिए खुशी का साल भी था, पर एक सबसे बड़ी जो कमी थी वो आपको यहाँ पे याद रखनी है कि इस खुशी का साल इसलिए था क्योंकि देश आज़ाद हुआ था, लेकिन सबसे जो भयंकर जो इसके गलत परिणाम थे वो ये, ये था कि यहाँ पे हिंसा बहुत हुई थी 1947 में। तो आप ये कहोगे कि उन्नीस सौ सैंतालीस का साल हिंसा से भरा साल था, विस्थापन हुआ था, बहुत ज़्यादा लोग एक जगह से दूसरी जगह पे विस्थापित हुए थे, ठीक है, और त्रासदी भरा साल था, बिल्कुल त्रासदी हुई थी, चारों तरफ मार काट, लड़ाई झगड़ा, खून खराबा, ये सब हुआ था, लाखों लोग जो थे वो मारे गए थे और बेघर हो गए थे बहुत सारे लोग। तो ये ऐसा साल था, तो आप ये भी बता सकते हैं, ठीक है। राष्ट्र निर्माण की चुनौतियां, ये क्वेश्चन आपके लिए सबसे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, अगर इस चैप्टर में से कोई क्वेश्चन पूछा जाता है तो वो सबसे पहले यही क्वेश्चन पूछा जाता है कि राष्ट्र निर्माण की प्रमुख तीन चुनौतियां कौन सी है। तो अब इसको मैं बहुत डीप एक्सप्लेन करूंगा, पूरा ध्यान से समझना है आपको। देखिए, सबसे पहली चुनौती जो थी वो थी एकता के सूत्र में बांधना। इसका मतलब क्या है, आप जानते हैं कि भारत जो है एक विशाल आबादी वाला देश है। आप बड़े आराम से इसको समझ जाएंगे क्योंकि सिंपल है। देखिए क्या है, भारत एक विशाल आबादी वाला देश है और यहाँ पे अलग-अलग धर्मों को मानने वाले लोग रहते हैं। आप कहोगे अलग-अलग धर्म को मानने वाले लोग रहते हैं, अलग-अलग जाति में लोग बटे हुए हैं, ठीक है। और अगर आप पूरा देश देखोगे तो बहुत बड़ा देश है, यहाँ पे अलग-अलग भाषा को बोलने वाले लोग रहते हैं, उनका रहन सहन जो है वो अलग है। अगर आप साउथ की तरफ जाते हो तो आपको अलग रहन सहन मिलता है, खान पान की बात करें तो वो बिल्कुल अलग है। तो इतना ज़्यादा मतलब इतनी ज़्यादा वैरायटी है हमारे देश में या इतनी ज़्यादा विभिन्नता है हमारे देश में, ठीक है। तो ऐसे में इतनी सारी विभिन्नताएं जहाँ पे होती हैं वहाँ पे लड़ाई झगड़े और देश टूटने का खतरा उतना ही ज़्यादा हो जाता है। कई अंग्रेज और कई जो मतलब वेस्टर्न जो विद्वान रहे थे उन्होंने तो भारत की इस स्थिति को देख के ये भी कह दिया था कि भारत जो है एक लंबे समय तक मतलब एक मतलब देश के रूप में नहीं रह पाएगा, ये टूट जाएगा। कुछ लोगों ने ऐसा कह दिया था। वो क्यों कहा था? इसीलिए क्योंकि वो मानते थे कि इतने सारे धर्म, इतनी सारी जाति, भाषा, रहन सहन सब कुछ अलग है, तो ऐसे में विभेद हो सकता है। तो ऐसे में सरकार के सामने सबसे बड़ी जो राष्ट्र निर्माण की चुनौती अगर हम बोलें तो राष्ट्र निर्माण की सबसे बड़ी चुनौती थी कि इन सभी अलग अलग धर्म को मानने वाले, जाति को मानने वाले, भाषा को बोलने वाले लोगों को किस प्रकार से हम एकता के सूत्र में बांधें कि सभी आपस में एक साथ मिलजुल कर रहे हैं, एक एक दूसरे की सहायता करें, इस तरीके से मतलब एकता के सूत्र में बांधना था। तो आप यहाँ पे बहुत अच्छे से समझ पाएंगे, बिल्कुल आराम से एक्सप्लेन किया है। अब आप दूसरा पॉइंट देखिए, बहुत आसान है दूसरा, लोकतंत्र स्थापित करना। ये तो मैं आपको पहले ही बता चुका हूँ कि सीधा सीधा देखिए, सरकार जो होती है कई तरह की होती है। कुछ जगह पे राजतंत्र होता है जहाँ पे राजा का शासन होता है, कुछ जगह पे राष्ट्रपति को ज़्यादा मतलब सत्ता दी जाती है, कुछ जगह पे लोकतंत्र होता है, ठीक है। तो अलग-अलग तरह का शासन अलग-अलग देशों में होता है, लेकिन जो सबसे बेहतर माना जाता है वो लोकतंत्र माना जाता है, ठीक है। तो ऐसे में हमने पहले से ही डिसाइड कर रखा था कि जब भी हमारा देश आज़ाद होगा तो हम उसे लोकतंत्र, लोकतांत्रिक देश बनाएंगे या यहाँ पे लोकतंत्र होगा। तो लोकतंत्र है भारत में, तो ये आपको समझ सकते हो कि लोकतंत्र स्थापित करना भी एक बड़ी चुनौती ही थी उस समय में। अब बात करते हैं तीसरे पॉइंट की, पूरे समाज का भला करना। आप देखिए, ये अगर आप उन्नीस सौ सैंतालीस के समय में जाते हो, उतना पीछे जाकर अगर आप चीज़ों के बारे में सोचना शुरू करोगे तो आपको पता लगेगा उस समय बहुत ज़्यादा समस्याएं थी, देश में बहुत ज़्यादा गरीबी थी, लोग पढ़े लिखे नहीं थे, टेक्नोलॉजी का अभाव था, शिक्षा का अभाव था, ठीक है। बहुत मतलब ग्रामीण स्थिति में भी था भारत कि गांव वगैरह बहुत थे और नगरों का विकास भी नहीं था उतना ज़्यादा। मतलब कुल मिला के अगर देखें तो समाज में माहौल जो था आज के समय से बिल्कुल अलग था। अब ऐसे में क्या था भाई, जाति प्रथा थी हमारे यहाँ पे, जाति प्रथा बहुत मतलब भेदभाव था, और भी कई तरह की चीज़ें थी जो हमारे समाज की बुराइयाँ या समाज की कमियाँ कह सकते हो, समाज में कई कमियाँ थी। ऐसे में एक बड़ी चुनौती ये थी कि स-, अ, सरकार जो होगी वो किसका भला करेगी, पूरे समाज का भला करेगी, यानी सभी के लिए, सभी को साथ लेकर चलेगी। आप इस तरीके से बता सकते हो इसे। तो ये बहुत ही आसान है, सिंपल है। चलते हैं हम अगले टॉपिक पे, द्विराष्ट्र सिद्धांत। इसको दो राष्ट्र सिद्धांत भी कहा जाता है, two nation theory भी कहा जाता है और द्विराष्ट्र सिद्धांत भी कहा जाता है। यानी कि इसका मतलब क्या है, तो देखिए जब हमारा देश आज़ाद हुआ सभी खुश थे, क्योंकि 1947 का जो दिन था आपको पता होगा, 15 अगस्त 1947, अ, इतने वर्षों की गुलामी के बाद अगर कोई देश आज़ाद हो तो सभी खुश होंगे। लेकिन यहाँ पे एक दुख की बात थी, बहुत बड़ी दुख की बात क्या थी कि कभी भी किसी ने ये नहीं सोचा था कि देश अगर आज़ाद होगा तो हमें मतलब देश का टुकड़े हो जाएंगे, यानी देश के टुकड़े हो जाएंगे या देश बट जाएगा, ऐसा कभी मतलब कल्पना भी नहीं गई की थी किसी ने। तो ये बहुत मतलब बेकार था। तो इसे समझिए दो राष्ट्र सिद्धांत क्या है। मुस्लिम लीग जो है उसने दो राष्ट्र सिद्धांत दिया था, ठीक है। ये जो द्विराष्ट्र सिद्धांत है, ये जो सिद्धांत है किसने दिया था, मुस्लिम लीग ने दिया था। इनका ये कहना था कि इंडिया जो है, ब्रिटिश इंडिया यानी भारत जो है वो एक नहीं बल्कि दो कौमों का देश है। दो कौम कौन सी, एक तो मुस्लिम है और दूसरी हिंदू है। कहते हैं कि ये दो कौमों का देश है, ठीक है। और इन्होंने मुसलमानों के लिए एक अलग देश की मांग की। इन्होंने कहा कि एक अलग देश दो हमें, हम इनके साथ नहीं रह सकते। कांग्रेस ने इसका विरोध किया। तो ये पूरा का पूरा मामला था, इसी को द्विराष्ट्र सिद्धांत कहा जाता है। तो क्वेश्चन यहाँ से बन जाएगा, द्विराष्ट्र सिद्धांत का मतलब क्या है, इसके तहत दो राष्ट्र की बात की गई थी, ठीक है, क्लियर हो जाएगा। द्विराष्ट्र सिद्धांत किसने दिया, आप कहोगे मुस्लिम लीग ने दिया। आप, अ, कोई ये भी क्वेश्चन पूछे कि, अ, द्विराष्ट्र सिद्धांत का विरोध किसने किया, तो उस समय जो कांग्रेस थी उसने उसका विरोध करा। तो ये सारे वन मार्क्स के क्वेश्चन शॉर्ट बनेंगे, आपको यहाँ पे ध्यान रखना है, ठीक है।
अब देखिए एक क्वेश्चन है आज आज की इस वीडियो का सबसे पहला क्वेश्चन आपसे पूछ रहा हूँ कि ये जो मुस्लिम लीग है ये कब बनी थी या फिर इसकी स्थापना कब हुई थी और क्यों हुई थी, आप मुझे कमेंट में बताएंगे। आगे देखते हैं विभाजन में आई मुख्य समस्याएं। आपको पता है देश का बंटवारा किसी ने सोचा तो नहीं था, पर देश का बंटवारा हो गया। अब ऐसे में भारत जो था, मतलब जो ब्रिटिश इंडिया होता था वो भारत और पाकिस्तान के रूप में बट गया। पाकिस्तान जो था वो मुस्लिमों का देश बन गया और भारत जो है वो एक धर्मनिरपेक्ष देश बन गया। ठीक है, अब यहाँ पे एक चीज़ आपको ये समझनी है कि विभाजन में आई मुख्य समस्याएं क्या थी। जब देश का बंटवारा हुआ तो मुख्य समस्या क्या थी, तो समस्या बहुत तरह की थी। मुस्लिम जो थे वो कोई एक जगह में तो थे नहीं। जैसे मान लो मैं आपको मैप बता दूं, ये आप मैप देखो, अगर कोई एक जगह हो, मान लो इस जगह पे मुस्लिम है, ठीक है, मान लो यहाँ पे मुस्लिम है, तो चलो इसको एक मुस्लिमों का देश बनाया जा सकता है, पर मुस्लिम जो थे वो पूरे देश में थे। देश में ऐसी कोई जगह नहीं होगी जहाँ पे मुस्लिम नहीं होंगे, हर जगह मुस्लिम थे तो, और हर जगह हिंदू भी थे। तो अब ऐसे में समस्या ये आ रही थी कि देश का बंटवारा आखिर होगा तो कैसे होगा। ठीक है, विभाजन में कई तरह की समस्या आई। तो जब इसको बाद में ये फैसला किया गया कि जो विभाजन होगा वो धार्मिक बहुसंख्या के आधार पे होगा, यानी धर्म के आधार पे होगा और बहुसंख्या के आधार पे होगा, यानी जिसकी संख्या जहाँ पे ज़्यादा है उसके लिए वहाँ पे देश बना दिया जाएगा। तो ऐसी दो जगह आई। एक तो अगर हम बात करें इधर पश्चिम की तरफ अगर आप देखोगे तो पश्चिम में मुस्लिम ज़्यादा थे और दूसरा पूर्व जो था वहाँ पर मुस्लिम ज़्यादा थे। इसका मतलब ज़्यादा का मतलब है बहुत बड़ी जनसंख्या होना, और बाकी पूरे देश में भी मुस्लिम थे पर वहाँ पर उतने ज़्यादा नहीं थे जितने कि पश्चिम और पूर्व में थे। तो ऐसे में समस्या ये आ रही थी कि मान लो अगर यहाँ पे मुस्लिम बहुत ज़्यादा हैं, यहाँ पे मुस्लिम बहुत ज़्यादा हैं, तो अब इन दोनों जगहों को उठाकर एक जगह लाना पॉसिबल तो है नहीं, क्योंकि अब ज़मीन को थोड़ी ना एक जगह से दूसरी जगह पे उठा के रखा जा सकता है। तो अब सॉल्यूशन करें तो कैसे करें, ये समस्या आ रही थी। तो ऐसे में फैसला ये हुआ कि जो पाकिस्तान या जो मुस्लिमों का देश बनेगा वो दो बनाए जाएंगे। ठीक है, पाकिस्तान जो थे वो दो बना दिए गए। एक तो यहाँ पे हो जाएगा पश्चिमी पाकिस्तान और इधर हो जाएगा पूर्वी पाकिस्तान। ठीक है, तो इस तरीके से हम देखें तो पाकिस्तान जो था वो दो बन गए, ये आपको याद रखना है। तो चलिए देखते हैं क्या क्या समस्या आई, इसको समझते हैं। मुस्लिम जो थे वो पूरे देश में थे, पूरे देश को बांटना आसान नहीं था। ऐसे दो इलाके थे जहाँ पे मुस्लिम बहुसंख्यक थे, यानी बहुसंख्यक मतलब अधिक संख्या में। वो दो इलाके कौन से थे, अभी मैंने आपको मैप में बताया, आप ध्यान से देखें आपको पता लग जाएगा। तो दो इलाके थे जहाँ पे मुस्लिम बहुसंख्यक थे, दोनों इलाकों को मिलाकर जोड़ना मुमकिन नहीं था, पॉसिबल नहीं था। तो सभी मुस्लिम जो थे वो पाकिस्तान जाने को भी तैयार नहीं थे, ये भी एक समस्या थी। तो ये सारी समस्या आ रही थी, पॉइंट वाइज आपको बिल्कुल याद करते हुए चलना है। पंजाब और बंगाल की बात करें तो यहाँ पे कुछ इलाकों में मुस्लिम ज़्यादा थे। तो अब पंजाब, अगर पंजाब की बात करें और बंगाल की बात करें, यहाँ पे जहाँ पे मुस्लिम ज़्यादा थे तो वहाँ पे एक फैसला लिया गया कि जो डिस्ट्रिक्ट है या जो जिला है उस जिले के आधार पर बांट दो उसको, जहाँ पे ज़्यादा मुस्लिम है उसे पाकिस्तान में जोड़ दो और जो जहाँ पे कम है उसको हिंदुस्तान में जोड़ दो, इस तरीके से।
अल्पसंख्यकों की समस्याएं थी, क्योंकि अल्पसंख्यक भी थे, दोनों तरफ थे। अब ऐसा नहीं है कि मतलब जहाँ पे ये मुस्लिम ज़्यादा है वहाँ पे हिंदू हिंदू ना रहते हो, वहाँ पे हिंदू भी रहते थे, सिख भी रहते थे। अब वहाँ पे तो ये अल्पसंख्यक हो गए, तो वहाँ के मुस्लिमों ने क्या किया, उनको मारना काटना शुरू कर दिया। अब जब वहाँ से ये हुआ तो यहाँ पे जो हिंदू थे उन्होंने इनको मारना काटना शुरू कर दिया। इस तरीके से बहुत भयंकर लड़ाई चली और लाखों हजारों लोग जो थे वो बेघर हो गए, मारे गए, ठीक है, ये सब हुआ। चंद घंटों में देश खाली करने की समस्या, सीधा ये था कि भाई अब चंद घंटों में देश को खाली करना है, लोगों को सीमा पार जाना है। अब जो मतलब वर्षों से अपने घर में रहते आ रहे थे तो अब उनको वो घर छोड़कर भी जाना पड़ सकता था दूसरी दूसरी तरफ, बॉर्डर के दूसरी तरफ। तो ये बहुत बड़ी समस्या थी विभाजन की। तो आपको ये पॉइंट याद कर लेने और पेपर में आप इसको एक्सप्लेन बड़े आराम से कर सकते हो, ठीक है। आपको NOTES जो बनाने होते हैं इसी तरीके से बनाने होते हैं जैसे मैंने आपके सामने यहाँ पे शॉर्ट में लिख रखा है। अब यहाँ पे मैंने केवल एक हेडिंग लिखी है और उसके सामने कुछ तोड़ तोड़ के टुकड़ों में लिखा है। इस तरीके से आपको NOTES बनाने हैं। आपको पूरा का पूरा रिटर्न वाला NOTES नहीं बनाने कि आप पूरी थ्योरी ही लिख दो, वैसे आपको बहुत नुकसान होता है, ठीक है। समझिए अब आगे, विभाजन के परिणाम बताओ, विभाजन के क्या परिणाम हुए, यानी जब देश बट गया तो उसके क्या परिणाम हुए। तो देखिए, सांप्रदायिक हिंसा हुई, आपने देखा था, मैंने अभी आपको बताया था, बहुत ज़्यादा मारकाट लड़ाई झगड़ा हुआ। अचानक से स्थानांतरण हुआ, किसी को भी पता नहीं था कि मतलब उसे अचानक से अपना घर बार छोड़ के सीमा की दूसरी तरफ जाना पड़ सकता है या इधर से लोगों को उधर जाना पड़ सकता है, किसी को भी उम्मीद नहीं थी, अचानक हुआ जो भी हुआ। मजबूरन लोगों को शरणार्थी शिविर में रहना पड़ा, मजबूरन। महिलाओं के साथ बलात्कार हुआ, महिलाओं की हत्या कर दी गई, जबरन शादी की गई, ठीक है, जबरन शादी की गई। अब ऐसे में क्या हुआ, कुछ लोगों ने अपने घर की इज्जत बचाने के लिए अपनी महिलाओं को खुद ही मार दिया, ऐसा भी हुआ, ठीक है, कि दूसरों के हाथ जाए और उनके साथ गलत हो इसलिए उसको खुद ही मार दिया। संपत्ति का भी बंटवारा हुआ, और संपत्ति के बंटवारे में तो ये लगा लो टेबल कुर्सी जो भी था सब बांट लिया गया। 80 लाख लोगों ने घर छोड़ दिया अपना, ठीक है। तो ये सारे पॉइंट थे, आपको ये याद रखने। एक बार आप इसे देख सकते हो, स्क्रीनशॉट ले सकते हो, लिख सकते हो। ये पॉइंट आपको विभाजन के परिणाम जो हैं उसमें आप लिख सकते हो ये सारे पॉइंट। आगे देखिए, आज़ादी के जश्न में गांधी जी ने हिस्सा क्यों नहीं लिया? आप पता है 1947 में जो देश आज़ाद हुआ था हमारे लिए खुशी का दिन भी था और दुख का भी दिन था। खुशी का दिन क्यों था आप जानते हैं, क्योंकि देश आज़ाद हुआ था। और गम का दिन क्यों था आप ये भी जानते हैं, क्योंकि देश के टुकड़े हो गए थे। हमने कभी भी ये नहीं सोचा था कि देश के टुकड़े होंगे। महात्मा गांधी देश में हो रही हिंसा से बहुत दुखी थे, ठीक है। वो उन दिनों कलकत्ता गए, हिंसा रोकने की अपील की, क्योंकि काफ़ी मतलब हिंसा हो रही थी। और जब इन्होंने अपील की तो कुछ समय के लिए उस मतलब एक चमत्कार की तरह ही समझो, कुछ जगह पे हिंसा बिल्कुल रुक भी गई थी। फिर गांधी जो थे वो दिल्ली आए।
ठीक है, दिल्ली आए गांधी 1948 में उन्होंने उपवास रखा और उनके उपवास रखने से हिंसा और तनाव जो था वो कम होने लगा। लेकिन 30 जनवरी 1948 को नाथूराम विनायक गोडसे जो था उसने उनकी हत्या कर दी। अब यहाँ पे बात बन ये आ जाती है कि आखिर ये सब क्यों हुआ। तो देखिए क्या था कि जो पाकिस्तान वाला हिस्सा था, इधर वाला हिस्सा, यहाँ पे मुस्लिमों ने जो अल्पसंख्यक थे सिख और हिंदू, उनको मार काट के वहाँ से भगा दिया। ऐसे में जो हिंसा थी वो यहाँ पे भी हो रही थी। तो महात्मा गांधी का कहना ये था कि यहाँ पे जो मुस्लिम है भारत में, ध्यान से सुनिए, यहाँ पे जो मुस्लिम है उनको मारा काटा ना जाए। तो ऐसे में जो हिंदू थे वो नाराज़ थे। वो नाराज़ इसलिए थे कि जब उनके हिंदुओं को वहाँ पे मारा काटा जा रहा है तो उसका बदला वो यहाँ पे लेना चाह रहे थे। तो कुल मिला के ये जो लड़ाई और हिंसा वाला माहौल था, ये ऐसा चल रहा था। ऐसे में जो नाथू विनायक नाथूराम विनायक गोडसे जो है, ये एक राष्ट्रवादी विचारधारा से प्रेरित व्यक्ति था, ठीक है। तो इसने क्या किया, इसको ये बात महात्मा गांधी की सही नहीं लगी। इसे ये लगा कि महात्मा गांधी जो हैं वो कहीं ना कहीं मुस्लिम पक्ष ज़्यादा ले रहे हैं और उसे हिंदुओं को, मतलब हिंदुओं का दुख उनको नहीं दिख रहा है, कुछ ऐसा ही इसके मन में था और इन्होंने जाके उसको क्या करा, गोली मार दी। तो ये आपको यहाँ से देखिए वन मार्क्स का क्वेश्चन बन जाता है ये वाला, आपको ये याद रखना है। कई बार क्या होता है कि यहाँ से शॉर्ट क्वेश्चन आपसे पूछ लिए जाते हैं, आपसे कुछ भी पूछा जा सकता है शॉर्ट क्वेश्चन के रूप में। तो अगर आपने पूरी स्टोरी समझी है अच्छे तरीके से तो कोई ऐसा क्वेश्चन नहीं होगा जो आप नहीं कर पाओगे, बड़े आराम से आपका हो जाएगा। और पहला चैप्टर इसमें कोई चेंज नहीं है, तो इसलिए आप बिल्कुल आंख बंद करके पहली जो चैप्टर है बुक में उसको बिल्कुल आंख बंद करके ncert से बिल्कुल भरोसे के साथ एकदम पढ़ लो, कुछ भी उसमें डिलीटेड नहीं है, ये समझो। जो डिलीटेड या फिर चेंज वाला सिस्टम है वो आगे के चैप्टरों में है, तो इस चीज़ का ध्यान रखना। आगे बात करते हैं रजवाड़े से क्या अभिप्राय है, रजवाड़े से क्या अभिप्राय है। तो देखिए भारत जो था, भारत में जो शासन होता था, ब्रिटिश इंडिया में जो शासन होता था वो दो तरीके से होता था। दो तरीके से कैसे होता था, जो अंग्रेज थे वो दो तरीके से शासन चलाते थे। एक तो शासन था उनका डायरेक्ट, ठीक है, और एक शासन था उनका इनडायरेक्ट। डायरेक्ट में क्या था कि जो हिस्से जहाँ पे अंग्रेज डायरेक्ट शासन चला रहे हैं वहाँ पे अंग्रेज अपने अनुसार बिल्कुल बिल्कुल चला रहे थे। लेकिन जो दूसरी तरफ इनडायरेक्ट था वहाँ पे उन्होंने क्या करा, कुछ रजवाड़े थे यानी कुछ राजा थे, उनको वो क्षेत्र सौंपा हुआ था। राजा वहाँ पे राजपाट चलाते थे, लेकिन वो राजा जो होते थे वो अंग्रेजों के गुलाम ही होते थे, यानी कि नाम मात्र के राजा थे। तो यानी अंग्रेज यहाँ पे राजाओं के द्वारा शासन चलवाते थे, ये कह सकते हो, यहाँ पे डायरेक्ट चलाते थे। तो ऐसा सिस्टम था। तो ये रियासत, रजवाड़े, ये जो है यहाँ से क्वेश्चन आपके पेपर में बनता है। तो चलिए ध्यान से देखिए, इसे समझिए। ब्रिटिश इंडिया जो था दो हिस्सों में बटा हुआ था। एक तो एक हिस्सा तो वो था जहाँ पे अंग्रेजों का सीधा प्रभुत्व था और वहाँ पे अंग्रेज जो थे सीधा अपना शासन करते थे, अपना नियंत्रण में अपना शासन चलाते थे, बीच में कोई नहीं था, तो ये हो जाएगा। दूसरी तरफ क्या था, एक ऐसा हिस्सा था जहाँ पे अंग्रेज सीधा शासन नहीं चलाते थे, वहाँ पे वो रजवाड़ों के द्वारा या राजाओं के द्वारा शासन चलवाते थे। लेकिन ये जो राजा होते थे उन्होंने ब्रिटिश यानी कि अंग्रेजों की जो सत्ता थी वो कबूल कर रखी थी, यानी कि उनकी अधीनता स्वीकार कर रखी थी। तो ये आपको यहाँ पे दोनों तरफ के पॉइंट जो हैं याद हो जाने चाहिए बिल्कुल अच्छे तरीके से, ठीक है।
तो ये हो जाएगा। अब आगे देखिए, रजवाड़ों की समस्या जो थी ये आपके लिए पेपर में आता है, ये क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है। फोर मार्क्स में या सिक्स मार्क्स में पहले आता था, अब इस बार के पैटर्न में देखते हैं क्या है, पर ये क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है, आ सकता है पेपर में। तो देखिए रजवाड़े, अगर मैं पूरे भारत की बात करूं, पूरे देश की बात करूं, तो पूरे देश में छोटी छोटी बड़ी बड़ी रियासतें होती थी और पाँच सौ पैंसठ रियासतें, आपको बिल्कुल याद रखना है, वन मार्क्स। और ncert में जो आपके जो फैक्ट होते हैं ना, आप ncert वाले फैक्ट याद करो, क्योंकि अगर आप इसी को किसी राइटर की किताब से याद करते हो तो वहाँ पे आपको पाँच सौ पैंसठ की जगह ज़्यादा भी मिल सकते हैं, पर आपकी ncert में जो दिया आपको उतना ही याद रखना है, ठीक है। देश में पाँच सौ पैंसठ रियासतें थी और ऐसे में देश टूट जाने, देश में मतलब टूट जाने का खतरा था, क्योंकि क्या हुआ था कि जब यहाँ पे समझिए थोड़ा सा, ये, ये पूरा देश जो है वो रियासतों से भरा हुआ है, बहुत सारी रियासतें हैं पूरे देश भर में। अब ऐसे में क्या हुआ, एक रियासत ने ये बोल दिया कि भाई मैं आज़ाद रखूंगा अपने आप को, मैं भारत में शामिल नहीं होऊंगा, ना मैं पाकिस्तान में शामिल होऊंगा, मैं अपने आप को आज़ाद रखूंगा। त्रावणकोर से ऐसी बात आ गई। उसके बाद हैदराबाद जैसे त्रावणकोर इधर से, फिर हैदराबाद से, मतलब इधर से बातें आने लगी। हैदराबाद के निजाम ने भी यही कह दिया कि हम भी अलग रखेंगे। कश्मीर में भी कुछ इसी तरीके का कुछ देखने को मिला, जूनागढ़ की तरफ भी कुछ ऐसा ही देखने को मिला। तो मतलब ऐसी समस्या आने लगी। तो ऐसे में डर ये लग रहा था कि अगर मान लो अभी एक ने ये डिमांड करी है, कल को पाँच सौ पैंसठ के पाँच सौ पैंसठ रियासतें ये बोल दें कि हम स्वतंत्र रहेंगे, हम भारत में शामिल नहीं होंगे, तो भारत के पाँच सौ पैंसठ टुकड़े हो जाएंगे। ऐसे में आज़ादी जो मिली है वो किस बात की आज़ादी है? जब देश आज़ाद होने के बाद इतने हिस्सों में टूट गया तो वो किस बात का देश रह जाएगा? तो आप समझ लेना क्या खतरा हो सकता था। तो यही समस्या थी, इसको समझते हैं हम ध्यान से और चलते हैं टॉपिक को याद करते हैं। तो देखिए देश में पाँच सौ पैंसठ रियासतें थी, दे, ऐसे में देश के टूट जाने का खतरा था, क्योंकि अंग्रेजों ने ये घोषणा की थी अपने समय में कि ब्रिटिश जैसे ही अंग्रेजों का राज यहाँ से खत्म होगा उसके बाद ये रजवाड़े भी स्वतंत्र हो जाएंगे। यानी उन्होंने जाते जाते एक आग लगा दी या फिर रजवाड़ों को एक हिंट दे दी कि तुम स्वतंत्र हो सकते हो, यानी कि तुम चाहो तो भारत से अलग रहो, तुम चाहो तो पाकिस्तान से भी अलग रहो, तुम चाहो तो भारत में शामिल हो जाओ, तुम चाहो तो पाकिस्तान में शामिल हो जाओ, तुम चाहो तो बिल्कुल ही स्वतंत्र रहो। मतलब उनको इतने सारे ऑप्शन उन्होंने दिखा दिए जाने से पहले कि ऐसे में फिर रजवाड़ों में एक तरह से फूट डालने की उन्होंने कोशिश की थी। सबसे पहले जो त्रावणकोर के राजा थे, त्रावणकोर के जो राजा थे, इन्होंने अपने राज्य को आज़ाद रखने का ऐलान कर दिया। इन्होंने कह दिया कि भाई हम अपने राज्य को क्या करेंगे, आज़ाद रखेंगे। तो ऐसे में यहीं से समस्या शुरू हो गई। जब त्रावणकोर के राजा ने कहा तो उसके बाद हैदराबाद का जो निजाम था उसने भी यही कह दिया। उसके बाद फिर देश टूटने का खतरा हो गया। अगर ऐसे ही सारी रियासतें बोलने लग जाएंगी तो देश तो टूट जाएगा। तो ये खतरा जो था बहुत बड़ा था। ऐसे में एक समझदार व्यक्ति जो थे वो थे वल्लभ भाई पटेल। इनको बुलाया गया और इन्होंने क्या करा, उस समस्या को समझा और उस समस्या का सॉल्यूशन करा। और बहुत ही महत्वपूर्ण भूमिका है पटेल जी की कि इन्होंने देश को टूटने से बचाया, ठीक है। इसीलिए महान व्यक्तित्व के साथ एक महान नेता माने जाते हैं देश के लिए। तो देश में रजवाड़ों की समस्या को देखकर ऐसा लगा जैसे देश जो है वो टूट जाएगा।
यानी कि रजवाड़ों की समस्या को लगा, देखकर लगा कि देश टूट जाएगा। ऐसे में वल्लभ भाई पटेल जो थे, इन्होंने समझदारी दिखाई और समझदारी दिखाकर रजवाड़ों को भारतीय संघ में यानी भारत में शामिल करने के लिए राजी कर लिया। मोस्टली जितने भी रजवाड़े थे सभी शामिल होने के लिए बिल्कुल तैयार हो गए, ठीक है। और इन्होंने एक एग्रीमेंट, आप समझ लो एक एग्रीमेंट होता है ना, जैसे हम साइन करवाते हैं, तो ऐसे ही एक एग्रीमेंट था जिसको सहमति पत्र के रूप में आप देख सकते हो। इसका नाम था इंस्ट्रूमेंट ऑफ एक्सेशन। नाम याद रखें, इंस्ट्रूमेंट ऑफ एक्सेशन पे इन्होंने क्या करा, जो रजवाड़े थे उनके साइन करवा लिए और उनसे भारतीय संघ में शामिल होने के लिए सहमति पत्र जो था उनका सिग्नेचर हो चुके थे, तो वो ज़्यादातर शामिल हो गए। लेकिन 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 इस इतना आसान नहीं था, शामिल तो हो गए पर कुछ चार रियासतें ऐसी थी जिनको भारतीय संघ में शामिल होने में बहुत दिक्कत आई। तो अब आपके लिए आज का दूसरा क्वेश्चन ये है कि वो चार रियासतें कौन सी थी जो भारतीय संघ में आसानी से शामिल नहीं हुई या फिर जिनको भारतीय संघ में मिलाने में काफ़ी कठिनाइयों का या दिक्कतों का सामना करना पड़ा। तो ये था हमारा part1. जितना भी मैं आपको चैप्टर में बता रहा हूँ, लॉन्ग क्वेश्चन आपका एक भी क्वेश्चन इससे बाहर नहीं आएगा। जो जो आपको बता रहा हूँ इसको ढंग से बिल्कुल समझते जाओ। नोट करना चाहो तो नोट कर सकते हो, वरना आपको NOTES जो है हम अवेलेबल करवा देंगे, ठीक है, थोड़े समय के बाद। तो आप ये देख सकते हैं सारा, और यहाँ पे काफ़ी शॉर्ट में मैंने लिखा हुआ है ताकि आपको बिल्कुल सटीक बातें मिलें। और आप विस्तार से जानने के लिए ncert पढ़ सकते हैं। जब आप ncert पढ़ेंगे तो टोटल यही चीज़ें आपको मिलेगी जो जो मैंने आपने आपको इस वाली वीडियो में बताया, ठीक है। तो part1 हमारे यहाँ से खत्म हो जाता है। मिलते हैं हम नेक्स्ट वीडियो में पार्ट टू में। और वीडियो कैसा लगा कमेंट करके जरूर बताएं। और मिल थैंक्स फॉर वॉचिंग सभी को। जय हिंद, जय भारत। और प्लीज़ आप सभी से एक रिक्वेस्ट है, शेयर जरूर करते हैं।